किसान भाइयों, गेहूँ बुआई के बाद अगर आपका गेहूँ 20 से 25 दिन का हुआ है तो इस टाइम पर आपको इन चार कामों को ज़रूर कर लेना है। अगर आप इन चारों कामों को कर लेते हैं तो अच्छे से गेहूँ का विकास होगा, कल्लों का फुटाव होगा, जड़ों का विकास होगा और पौधा ग्रोथ और विकास शुरुआत से ही करना चालू कर देगा, जिससे आप अपने गेहूँ के खेती से काफ़ी बढ़िया उत्पादन भी ले पाएँगे। तो कौन से चार काम आपको करना है, ध्यानपूर्वक वीडियो देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। यदि आप स्किप करके देखेंगे तो आपके पल्ले कुछ भी नहीं पड़ने वाला है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारा सपोर्ट कीजिए तो आपके लिए और भी बेहतरीन जानकारी हम लेकर आते रहेंगे। पहला काम जो करना है वो है सिंचाई। पहली सिंचाई दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। पहली सिंचाई अगर आप टाइम पर नहीं करते हैं तो आपके फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था, पहली सिंचाई को आप किस कंडीशन में किस टाइम पर कर सकते हैं। तो पहली सिंचाई मुख्य रूप से 20 से 21 दिन पर करने के लिए खेत तैयार हो जाता है, क्योंकि ये टाइम ऐसा होता है जिस टाइम पर जड़ों का फुटाव होता है और द्वितीयक जड़ें जो एक्स्ट्रा जड़ें निकलती हैं वो भी निकलना चालू हो जाती हैं। तो अगर खेत में नमी पर्याप्त नहीं है तो ये जड़ें अच्छे से नहीं फूटती हैं और अगर फूटती भी हैं तो छोटी रह जाती हैं। तो इसलिए अच्छी नमी के लिए आपको सिंचाई इस टाइम पर कर देना है, जिससे जड़ आसानी से फुटाव कर सके और नीचे गहराई तक पहुँच सके। अब गहराई तक यदि जड़ पहुँच जाएगी तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट होता है, जो आपने बुआई के टाइम मिट्टी में उर्वरक दिया है या कंपोस्ट दिया है तो वहाँ तक जड़ पहुँचेगी तो जो पोषक तत्व मिट्टी में मौजूद हैं वो पौधे को आसानी से जड़ के माध्यम से मिलने लगेंगे, जिससे पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ और विकास करेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो पौधे में देखते हैं कि जड़ अर्धनिर्मित होती है, जड़ सही से विकसित नहीं हो पाती है, जिससे कल्लों का बनना भी कमज़ोर रह जाता है, पौधा कमज़ोर रह जाता है, छोटा रह जाता है और काफ़ी ढेर सारे नुकसान होते हैं। तो इसलिए आपको पहली सिंचाई इस टाइम पर ज़रूर कर देनी है। सेकंड काम है यूरिया। तो उर्वरक दोस्तों इस टाइम पर काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब आप पहले सिंचाई करते हैं तो बहुत से किसान भाई केवल यूरिया डालते हैं। अब केवल यूरिया आपको डालने से दोस्तों फ़ायदे तो हैं, लेकिन उसके साथ दूसरी चीज़ें नहीं डालते हैं तो पौधे इतने अच्छे से ग्रोथ और विकास नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कुछ अन्य पोषक तत्व हैं वो भी आपको इस टाइम पर पूरा करना रहता है। जैसे कि अगर आप बुआई के टाइम पर डीएपी डाला है तो पोटास भी आपको इस टाइम पर 25 किलोग्राम प्रति एकड़ ले लेना है और यूरिया के साथ में मिला करके डाल दीजिए, जिससे पोटास भी आपके गेहूँ में समय से मिलना चालू हो जाएगी और पौधा अच्छी तरह से विकास करना चालू कर देगा। और इसके साथ इस टाइम पर जो है आपको टॉप ड्रेसिंग के रूप में यूरिया भी देनी है। तो यूरिया की 35 से 45 किलोग्राम मात्रा आप पहली सिंचाई पर दे सकते हैं। नाइट्रोजन की पूर्ति हो पाएगी और पौधा भोजन आसानी से बना पाएगा, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण क्रिया उतने अच्छे से तभी हो पाती है जितना कि हरित लवक की मात्रा पौधे में मौजूद होती है। तो इस टाइम पर आप यूरिया और पोटास अगर आपने नहीं दिया है तो आपको इस टाइम पर ज़रूर कर, पूरा कर देना है, जिससे पौधे में अच्छी तरह से हरापन आएगा। पौधे में पोटास और ये चीज़ों की पूर्ति करने से पौधा काफ़ी अच्छे से विकास और भोजन आसानी से बना पाएगा। अब इसके बाद ये चीज़ें कर दिया। यूरिया डालने के बाद आप देखते हैं पौधे की हाइट एकदम तेज़ी से बढ़ती है। अब तेज़ी से अगर हाइट बढ़ेगी तो जड़ें इतनी अच्छे से फुटाव नहीं हो पाएगा और ब्रांच भी इतनी अच्छी नहीं निकल पाएंगी। तो आपको इस टाइम पर ग्रोथ प्रमोटर भी देना है। ग्रोथ प्रमोटर देने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है क्योंकि जो हाइट आपके पौधे की एकदम बढ़ रही उसको कंट्रोल कर लेगा और जब हाइट कंट्रोल हो जाएगी तो जो पोषक तत्व पौधे में मिल रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं से तो उसको आगे बढ़ाएंगे, तो जिससे कल्लों में फुटाव अच्छे से होता है, जड़ों का विकास भी तेज़ी से होता है। और इस टाइम से जब जितनी अच्छे से कल्लों का फुटाव होगा उतनी ही ज़्यादा आपकी पैदावार मिलेगी। तो इसलिए ग्रोथ प्रमोटर आप इस टाइम पर डालते हैं तो निश्चित ही काफ़ी अच्छी कल्लों की संख्या निकलेगी। बहुत से किसान भाइयों का क्वेश्चन रहता है कि हमारे खेत में कल्लों का फुटाव नहीं हुआ, तो उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी हो जाता है। अब इन चीज़ों को तो पूरा कर देते हैं, लेकिन बहुत से किसान भाई अपने गेहूं की फसल में जिंक डालते नहीं हैं, तो जिंक भी आपको इस टाइम गेहूं की फसल में ज़रूर डाल देना। अब जिंक किस कंडीशन में डालना है ये भी दोस्तों बहुत ज़रूरी है। अगर आपने पिछली फसल में जिंक का स्प्रे किया है, मिट्टी में नहीं डाला है, तब तो आपको ज़रूर डालना है। अगर आप पिछली फसल में मिट्टी में जिंक दिया है तब आपको गेहूं में जिंक डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि गेहूं को भी जिंक की आवश्यकता होती है। बहुत से किसान भाई गेहूं में जिंक को पूरा ही नहीं करते हैं। तो पहले सिंचाई करने पर आपको पाँच किलोग्राम तैंतीस परसेंट मोनो जिंक ले लेना है या इक्कीस परसेंट वाली सात किलोग्राम जिंक ले लेना है। अब इस जिंक को आप यूरिया के साथ में मिला करके अपने खेत में डाल दीजिए, जिससे जिंक जब पहुंचेगी तो पौधे में बहुत से रोग बीमारियां जो होते हैं वो भी कंट्रोल हो जाएंगे। पौधे में जो पीलेपन की समस्या होती है वो भी कंट्रोल हो जाएगी। हो सकता है कि जिंक की कमी से आपके गेहूं का विकास रुक गया हो तो वो भी पुनः होने लगेगा, इसलिए जिंक इस टाइम पर आपको ज़रूर दे देना है। पौधे में जिंक डालने से हरापन काफ़ी अच्छे से आता है, जिससे पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से भोजन काफ़ी अच्छे से बना पाता है और जिंक डालने से पौधे में हरापन काफ़ी लंबे टाइम तक बना रहता है, जिससे पीलेपन की जो समस्या आती है वो दोस्तों ख़त्म हो जाती है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।